हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे आप लोग। तो आप लोग के लिए बिग अनाउंसमेंट कर रहा हूं बेटा, आप लोग के लिए सभी चैप्टर जितने भी आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में सभी चैप्टर हैं, सभी चैप्टर का टेन चैलेंजिंग प्रॉब्लम मैं ला रहा हूं। तो आपको क्या करना है कि अगर आप एनडीए और आईआईटी जेईई में टॉप रैंक पाना चाहते हैं, या यूं समझे कि जो टॉपर्स होते हैं यही क्वेश्चन सोल्व करते हैं, तो अगर आप टॉप टॉपर की लिस्ट में जाना चाहते हैं या अपनी रैंकिंग इंप्रूव करना चाहते हैं, ये जो टेन प्रॉब्लम है, चैलेंजिंग प्रॉब्लम है, आप इसको देख लीजिए। अगर आपको लगता है कि और भी सभी चैप्टर का मुझे देखना चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, मैं सभी चैप्टर का चैलेंजिंग प्रॉब्लम मैं और हमारी टीम सोल्व करके प्लेलिस्ट में हम लोग अपलोड कर चुके हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है कि कॉपी पेन में ये जो दस प्रॉब्लम है इसको अच्छे से लिखना है, और ये जो दस चैलेंजिंग प्रॉब्लम है आपको बताने जा रहा हूं अभी इस लेक्चर वीडियो में, आपने अभी तक इस तरह के क्वेश्चन नहीं सोल्व किए होंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो मैं आप लोग के लिए पूरे दिल से मेहनत कर रहा हूं और आप इस चैनल को ध्यान से देखिए और जो भी आपको कंसेप्ट लगता है आप वहां से सीखिए। ठीक है, और एक बात बेटा कि अगर आपको जो टॉपिक अभी पढ़ने वाले हैं अगर ये क्लियर है तब इस टेन चैलेंजिंग प्रॉब्लम को आप सोल्व कीजिएगा। अदरवाइज आप अगर प्रॉपर तरीके से बेसिक से कंसेप्ट क्लियर करना चाहते हैं तो मैंने बेसिक से वीडियो बना रखा है पूरा सीक्वेंस वाइज में। ठीक है, पार्ट वन पार्ट टू इस तरह से हमने टोटल लेक्चर वीडियो बना रखा है, तो आप वो पहले देख लीजिए फिर इसको देखिए। ये देखने से पहले आपको कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए। तो सभी चैप्टर में यही हाल है। ठीक है, बात समझ गए? तो अगर आपको अच्छे से देखना है, अगर बेसिक से पढ़ना है, प्लेलिस्ट में जाके देखिए, वहां पे सीक्वेंस वाइज देखिए। और अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है, एडवांस लेवल का क्वेश्चन करना चाहते हैं तो ये लेक्चर देखिए। और एक बात और कि आपको ये जो टेन क्वेश्चन है आप इसमें देखिए कि कितना क्वेश्चन आपको आता है, एक बार खुद जाके चेक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं बेटा क्वेश्चन।
इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, modulus x minus one plus seven upon three x minus eight greater than equal to one upon two है। तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे? तो सबसे पहले बेटा हम क्या करने वाले हैं, ये जो modulus है ना उसको हम लोग कन्वर्ट कर लेते हैं दो। तो modulus जब कन्वर्ट होगा बेटा तो टू डिफरेंट फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो mod x माइनस वन को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस एक्स माइनस वन लिखेंगे बेटा, और x लेस देन वन होगा। क्यों? क्योंकि x minus one less than zero तो x लेस देन वन होगा। और एक बार क्या होगा बेटा, निगेटिव होगा, एक बार पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव होगा x greater than equal to one पर। तो यहां से हमें क्या करना होगा, टू डिफरेंट केसेस होगा, एक केस वन से प्रीवियस और एक केस वन से बड़ी वाली लेनी है। तो टू डिफरेंट केसेस यहां पर पुट करना है। मतलब ये है कि हम एक बार इसके x माइनस वन जो mod है बेटा, यहाँ पर एक बार निगेटिव लेंगे बाहर में और एक बार पॉजिटिव लेंगे। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन प्रॉपर सोल्व करते हैं, फिर आपको फंडा क्लियर होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा।
तो यहाँ पर अब हम बात करते हैं बेटा केस नंबर वन। तो केस वन में अगर हम बात करते हैं x greater than equal to one पे, तो अगर greater than equal to one पे तो ये पॉजिटिव होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा x minus one plus seven upon three x minus eight greater than equal to one upon two होगा। यहाँ पर modulus के बाद modulus हटा तो क्या लेंगे पॉजिटिव, क्यों? क्योंकि ग्रेटर देन वन पे हमारा फंक्शन क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है, यहाँ पर पॉजिटिव आ गया। अब इसको हम फर्दर सोल्व करेंगे बेटा, तो x minus one plus seven three x minus eight minus one upon two greater than equal to क्या हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर जब हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो x plus six upon three x minus eight minus one upon two greater than equal to zero होगा। अब इसको एलसीएम लेके हम इसको सोल्व करेंगे बेटा, यहाँ, यहाँ पे जब एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, twenty minus x upon three x minus eight greater than equal to zero हो जाएगा। यहाँ तक तो बात समझ में आ रही है। अब हम जानते हैं कि अगर कोई भी फंक्शन है ऊपर और नीचे होता है, ग्रेटर देन जीरो होता है, तो दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, यही करते हैं ना बेटा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करके ग्रेटर देन जीरो कर देते हैं। यहाँ से नंबर लाइन पे वैल्यू फाइंड करेंगे, तो नंबर लाइन पे वैल्यू फाइंड करेंगे तो x की वैल्यू क्या होगा, three x minus eight equal to zero, तो x equal to eight by three होगा, और twenty minus x equal to zero, तो x इक्वल टू क्या होगा, ट्वेंटी होगा। तो हमने इसको नंबर लाइन पे ड्रॉ कर लिया, यहाँ तक तो क्लियर है, ठीक है। अब जो सबसे बड़ी वाली वैल्यू उसको पॉजिटिव लेंगे, अल्टरनेट पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव। अब बेटा ये बताओ कि यहाँ पर जो है हमारा ट्वेंटी माइनस एक्स है, तो इसको क्या चेंज नहीं करेंगे? बिल्कुल चेंज करेंगे बेटा। हम इसको जब चेंज करेंगे, क्यों चेंज कर रहे हैं, क्योंकि x की वैल्यू निगेटिव नहीं होनी चाहिए। तो हम लिख सकते हैं x माइनस ट्वेंटी, यहाँ पर x minus twenty three x minus, जब निगेटिव एक टर्म किया तो ये वाला पोलैरिटी भी तो चेंज हो जाएगा बेटा। हम x अगर निगेटिव करते हैं तो पोलैरिटी भी तो चेंज होता है। तो फाइनली हम इसको देखेंगे अब, क्योंकि x हम इनइक्वालिटी में हमेशा क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तो लेस देन है तो लेस देन में क्या होगा बेटा, लेस देन में निगेटिव वाला इंटरवल होगा, यही होगा ना बेटा। तो हमारा फाइनल आंसर इसका क्या होगा, x की वैल्यू एट अपॉन थ्री से लेकर के ट्वेंटी तक। लेकिन, लेकिन यहाँ पर एक, एक छोटा सा कंसेप्ट देखो, ये इक्वल टू है बेटा तो स्क्वायर ब्रैकेट होगा। लेकिन एक बात और ध्यान रखना है कि जो नीचे वाला टर्म है थ्री एक्स माइनस एट, मतलब यहाँ पर जो टर्म है वो नहीं इक्वल होना चाहिए, मतलब ट्वेंटी के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो अभी एक सेकेंड रुक जाओ, ये आपको समझ में आ गया। तो एट अपॉन थ्री इंक्लूडेड नहीं होगा क्योंकि ये नॉट इक्वल टू है, तो एट अपॉन थ्री पे सिंपल ब्रैकेट होगा और ट्वेंटी पे क्या होगा, स्क्वायर ब्रैकेट। क्यों होगा, क्योंकि ये इक्वल टू यहाँ पे अगर हो जाएगा तो कैंसिल आउट हो जाएगा ना, तो ये एट बाई थ्री से ट्वेंटी तक हमारा होगा। ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है।
अब हम क्या करेंगे बेटा, लेकिन क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पर देखो बेटा, आपको अगर हमने जो केसेस माने हैं x greater than equal to one है, इसका मतलब वन से लेकर के इन्फिनिटी है, तो ये और ये जो टर्म आए हैं इन दोनों का हमें क्या करना होगा, इंटरसेक्शन करना होगा। तो वन से इन्फिनिटी और ये एट अपॉन थ्री से इन्फिनिटी, मतलब हम इसको अगर इक्वेशन वन मान लेते हैं, इसको इक्वेशन टू मानते हैं, तो इक्वेशन वन और टू का हम इंटरसेक्शन करते हैं। इक्वेशन वन और टू का इंटरसेक्शन करेंगे बेटा तो क्या होगा, चेक करिए। देखिए ये हो जाएगा, आप अगर इंटरसेक्ट डायरेक्ट हो जाएगा वन से ट्वेंटी, देखिए ये हो गया हमारा eight upon three, one, eight upon three and twenty. तो ये आ रहा है एट से ये आ रहा है बेटा, और वन से लेके इन्फिनिटी तक ये जा रहा है। तो कॉमन पॉइंट कौन सा होगा इसमें, एट अपॉन थ्री से लेके ट्वेंटी तक। तो हमारा फाइनल इसका आंसर क्या होगा, एट अपॉन थ्री, सॉरी ठीक है, ये थ्री मतलब मान के चलो यहाँ पर अगर हम इंटरसेक्शन करेंगे बेटा दोनों का, तो यहाँ पर थ्री पॉइंट समथिंग, मतलब अगर हम फाइनल रिजल्ट देखें तो यहाँ पे वन से लेके कहाँ तक होगा, ट्वेंटी तक होगा, ठीक है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं वन से लेके ट्वेंटी तक, ठीक है। अब ध्यान दो बेटा, ट्वेंटी पे स्क्वायर ब्रैकेट होगा, वन से लेके ट्वेंटी होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम सिंपली इंटरसेक्शन कर लिए, इंटरसेक्शन करना तो आता है ना, ठीक है। अब ध्यान से देखो बेटा, अब हमें क्या करना होगा कि अब हम सेकेंड केस लेते हैं, केस नंबर टू। तो केस टू में क्या होगा बेटा कि जो x minus one less than zero होगा, मतलब x less than one होगा, ठीक है। X less than वाला केस लेते हैं, मतलब माइनस इन्फिनिटी से वन की बात हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। अब हम इस केस में जो modulus है बेटा, जो क्वेश्चन में गिवन है, यहाँ पर जो क्वेश्चन में गिवन है इसके जगह पे क्या लगेगा, माइनस साइन लगेगा। क्यों? क्योंकि modulus जब लेस देन वन होता है तो निगेटिव होता है, तो हमने यहाँ पर क्या लगा देना है बेटा, यहाँ पर निगेटिव अप्लाई कर देंगे। तो x माइनस वन के आगे निगेटिव अप्लाई कर देंगे बस, और कुछ नहीं। यही हमारा कंसेप्ट था। तो three x minus eight greater than equal to one upon two हो गया। अब यहाँ पर फर्दर सोल्व करेंगे बेटा, तो minus x minus minus plus one plus seven upon three x minus eight minus one upon two greater than equal to zero होगा। अब हम इसको एलसीएम लेंगे बेटा, तो minus five x plus twenty four upon क्या होगा बेटा, three x minus eight greater than equal to zero होगा। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं आया, ठीक है। अब हमें जहां भी हमने देखा कि जब भी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर आता है तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, five x minus twenty four into three x minus eight less than zero होगा, ठीक है। ये बात तो समझ में आ गई। अब यहाँ पर हम नंबर लाइन पे ड्रॉ करेंगे तो एट अपॉन थ्री और ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे बेटा, लेकिन फिर वहां पर ये देखना है कि अगर ये वाला समझ में आ गया ना, तो ये पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव, तो अगर लेस देन होता है तो हम निगेटिव वाला इंटरवल लेते हैं। ये डिटेल में मैंने बताया था आपको। तो जब भी यहाँ पे मतलब लेक्चर वीडियो में बताया हूँ, तो एट बाई थ्री से ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव होगा और इक्वल टू है तो यहाँ पर ऊपर वाला टर्म होता है ना, उसको लेते हैं, न्यूमरेटर इक्वल टू जीरो लेते हैं, लेते हैं बेटा। तो ये वाला ऊपर वाला टर्म क्या होता है, स्क्वायर ब्रैकेट, और नीचे वाला टर्म क्या होता है, सिंपल ब्रैकेट होता है। तो एट अपॉन थ्री से लेकर ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव होगा। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, अब हम जो ये वाला इक्वेशन है और इन दोनों इक्वेशन का इंटरसेक्शन करेंगे, इंटरसेक्शन करेंगे बेटा, बिल्कुल इंटरसेक्शन करेंगे, और दोनों का इंटरसेक्शन कीजिएगा तो कुछ नहीं मिलेगा, फाइव होगा, दोनों का इंटरसेक्शन होगा ही नहीं। माइनस इन्फिनिटी से वन है और एट बाई थ्री से ट्वेंटी फोर बाई फाइव है, तो इंटरसेक्शन हुआ ही नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, जो फाइनल आंसर हमारा आया था one upon two, case one का जो फाइनल आंसर क्या था, वन से लेकर ट्वेंटी, तो हमारा x बिलोंग्स टू वन से, सॉरी x बिलोंग्स टू वन से लेकर के ट्वेंटी, और यही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या था, ये टू डिफरेंट वैल्यू पुट करनी थी यहाँ पे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको जब नोट करके जब खुद सोल्व करेंगे तब इसको, इस क्वेश्चन की अहमियत आपको पता चलेगी। आपको नोट कीजिए पहले और फिर से लेक्चर वीडियो, फिर से इसी क्वेश्चन को देख लीजिए, आपका फंडा हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। और ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं आपके पेपर में, ठीक है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे बेटा।
इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, x माइनस वन mod के अंदर plus x minus two plus x minus three greater than equal to six है। तो जब भी ऐसे इनइक्वालिटी को सोल्व करना होता है तो हम क्या करते हैं, स्टेप नंबर वन, सबसे पहले बेटा x की वैल्यू फाइंड कीजिए। तो x minus one equal to zero, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यहां पर इसी तरह इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे तो x minus two equal to zero, तो x इक्वल टू कितना हो गया बेटा, टू हो गया। और x minus three equal to zero, तो x इज इक्वल टू क्या हो गया बेटा, थ्री हो गया। हमने सबसे पहले स्टेप वन में हमने इसकी वैल्यू फाइंड करनी है और नंबर लाइन, नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर लेनी है। तो वन टू थ्री जो भी x की वैल्यू आएगा हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे। अब इसके बाद हमें केसेस बनाने होते हैं कि इनमें टोटल केसेस कितने होंगे। तो यहाँ पर बेटा होगा केस वन होगा और इसमें केस नंबर टू लेंगे और यहाँ पर केस नंबर थ्री एंड यहाँ पर बेटा केस नंबर फोर यूज करेंगे। तो हम यहाँ पर फोर डिफरेंट केसेस लेंगे और उन केसेस के बाद हम फाइनलाइज रिजल्ट आपको यहाँ पे देने वाले हैं, ठीक है। तो हमें जब भी ऐसे क्वेश्चन सोल्व करने होंगे तो यही मेथड यूज करना होगा। तो देखो सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा केस वन की। तो केस वन में क्या होगा,
देखिए केस वन में x की वैल्यू लेस देन वन है, x की वैल्यू लेस देन वन है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया कि x की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से वन है, यही हुआ ना। अब एक बात तो यहां से क्लियर हो गई। तो जब लेस देन वन होगा तो जो क्वेश्चन गिवन है हमें, ये वाला modulus जो ये वाला टर्म दिया है, इसमें चेंजेज होंगे। तो यहां पर एक सिंपल सा देखो, पूरा क्वेश्चन डिटेल में देखोगे तभी मजा आएगा। आप सोचोगे कि तुरंत समझ में आ जाएगा तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, तो टोटल क्वेश्चन देखना तब जाके समझ में आएगा। देखो बेटा, मैंने क्या बोला कि ये modulus है तो modulus के अंदर चेंज होगा, डिफरेंट डिफरेंट केसेस में यहाँ पर प्लस माइनस डिफरेंट डिफरेंट होगा, ठीक है। किसी केस में ये तीनों माइनस होंगे, किसी में दो पॉजिटिव होंगे एक निगेटिव होगा, किसी में कोई पॉजिटिव होगा, किसी में कोई निगेटिव होगा। तो कब पॉजिटिव होगा कब निगेटिव होगा ये किस बात पे डिपेंड करता है। पॉजिटिव निगेटिव कहाँ होगा, तो mod के आगे, या तो यहाँ होगा या तो यहाँ होगा या तो यहाँ होगा। ये बात तो क्लियर होगी। दूसरी बात सर, कब पॉजिटिव होगा कब निगेटिव होगा, यही मेन कंसेप्ट है। तो देखो जो इनइक्वालिटी आपने लिया है x लेस देन वन लिया है, अगर इसकी वैल्यू के बराबर, अगर इसकी वैल्यू से मतलब x लेस देन वन का मतलब क्या हो गया कि वन भी नहीं है, इक्वल टू होता तब ना वन होता, मतलब वन भी नहीं है तो वन से वन से पहले जो अगर कोई भी टर्म होगा, वन से पहले कोई टर्म हो, होगा तो उसको हम पॉजिटिव लेंगे, और वन के बाद कोई टर्म आएगा तो उसको निगेटिव लेंगे। तो चेक कीजिए x माइनस वन क्या होगा, x इक्वल टू वन आएगा, मतलब वन के बाद आ रहा है, मतलब वन से वन तो zero point less than one का मतलब क्या, जीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन, तो ये इससे ज्यादा आ रहा है, मतलब जो ज्यादा आ रहा है तीनों, ये टू इससे ज्यादा होता है, थ्री, थ्री भी इससे ज्यादा होता है। अगर ज्यादा होगा तो इन तीनों की वैल्यू क्या लेंगे हम, निगेटिव लेंगे। बस यही ध्यान देना है, ध्यान से सुनना बेटा। अभी मैंने बोला तो डिटेल में टोटल सॉल्यूशन देखना इस क्वेश्चन को, तब मजा आएगा। मैंने क्या बोला कि अब तीनों के आगे निगेटिव क्यों लगाया, निगेटिव इसलिए लगाया गया बेटा क्योंकि ये तीनों क्वेश्चन में दिया हुआ था, तो लेस देन वन है। ध्यान से देखो, अगर जो इनइक्वालिटी यहां पर है, अगर उससे ज्यादा वैल्यू वाला कोई यहां पर होगा तो हम सबके आगे निगेटिव लगाएंगे, और इससे कम वाला होता, जैसे मान लो x प्लस टू होता तो x इक्वल टू माइनस टू हो जाता, तो कम वाला होता तो हम उसको पॉजिटिव करते, ठीक है। अब हम इसको सोल्व करेंगे, तो जब इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो क्या होगा, minus x plus one minus x plus two minus x plus three greater than equal to six है। ये बात तो समझ में आ गई, हाँ जी हाँ जी। अब हम क्या करेंगे, इसको जब full minus x minus x minus x तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा बेटा, होगा ना, तो माइनस थ्री एक्स यहाँ पे वन और टू थ्री, थ्री और थ्री सिक्स, उधर जाके क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो उधर जीरो हो गया। तो minus three x greater than equal to zero. तो एक्स जब निगेटिव होता है तो दोनों साइड निगेटिव साइन लेते हैं, पोलैरिटी चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, three x less than zero, मतलब ये है कि एक्स की value less than equal to zero हो गया। बट अब हमने इसका मतलब क्या हो गया, माइनस इन्फिनिटी से जीरो होगा। इस क्वेश्चन का मतलब हमने सोल्व करने पे माइनस इन्फिनिटी से जीरो आया। अब हमें क्या करना होगा कि जो केसेस लिए हैं और ये वाला जो केसेस लिए हैं और उसका और जो हम उसको सोल्व करने के बाद जो आएगा, मतलब जो आपने केसेस लिए और जो सोल्व करने के बाद आएगा, इन दोनों का इंटरसेक्शन किया जाएगा। क्या किया जाएगा बेटा, इंटरसेक्शन। तो माइनस इन्फिनिटी से वन अगर हम इंटरसेक्शन करके यहाँ पे लिखें, चलो इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन और इसको मान लेते हैं इक्वेशन टू। तो इक्वेशन वन इंटरसेक्शन इक्वेशन टू हम करेंगे, ठीक है। तो चलो अब देखो इंटरसेक्शन वन और इंटरसेक्शन टू करते हैं। तो ये है बेटा, ये है हमारा जीरो और ये है वन। तो माइनस इन्फिनिटी से वन फर्स्ट वाला जा रहा है और सेकेंड वाला माइनस इन्फिनिटी से जीरो है, यही है। तो दोनों में कॉमन क्या होगा बेटा, दोनों में कॉमन अगर हम देखेंगे तो ये वाला है कॉमन, मतलब जो दोनों में हो, इसका मतलब माइनस इन्फिनिटी से जीरो और यही हमारा क्या होगा फर्स्ट, यही हमारा माइनस इन्फिनिटी से जीरो, यही हमारा ये हो गया एक्स इक्वेशन, ठीक है। ये फर्स्ट वाले का आ गया। इसी तरह सभी केसेस में हमें देखना होगा बेटा, समझ में आई बात। हमने क्या किया, केस वन अभी डिस्कस किया, तो केस वन का फाइनल आंसर क्या आ गया, minus infinity comma zero, minus infinity से जीरो हमारा केस वन का है। मतलब अब हम बात करते हैं केस नंबर टू का। तो ध्यान से देखो, मैं बोलूं पूरा अगर क्वेश्चन ध्यान से देखोगे ना तो हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। केस नंबर टू में क्या होगा, अब ध्यान से यहां पे देखो, अगर मैंने यहां पर बोला कि यहां पर अभी केस नंबर वन कहां था, एक्स लेस देन वन था, केस नंबर टू वन से लेकर के टू तक, तो जब एक्स की वैल्यू वन से लेकर टू तक होगी तो हमारा क्या क्या चेंजेस आएंगे, वन से लेकर के टू तक है। तो बेटा वन से बड़ी है टू से कम, मतलब वन से लेकर के टू तक है। तो इसमें मैंने क्या बोला, देखो ये चेंज, अब इसमें चेक करो कि टू से जो पहले वाला है, यहाँ पे देखो टू से जो पहले वाला है उनके आगे निगेटिव लगे, पॉजिटिव लगेगा, और टू के जो बाद होंगे उसके आगे निगेटिव लगेगा। तो लेस देन टू है, मतलब टू नहीं, इसमें और इसमें निगेटिव लगेगा और इसके आगे पॉजिटिव लगेगा। क्यों? क्योंकि टू से ये वन कम होता है, तो अगर जो इनइक्वालिटी लिए हो आप उससे कम होगा तो पॉजिटिव लगाते हैं और उससे ज्यादा होगा तो निगेटिव लगाते हैं। तो यहाँ पर x माइनस वन आ जाएगा और इन दोनों के सामने क्या आ जाएगा बेटा, निगेटिव आ जाएगा। आ गई बात समझ में? यहां तक तो पिक्चर क्लियर हो गई, ठीक है।
इसके यहाँ पॉजिटिव क्यों आया? क्योंकि इसकी जो वैल्यू है, x की जो वैल्यू क्या है, वन है, जो कि टू से कम है। तो टू जो यहाँ पर है उससे कम होगा तो उसके आगे पॉजिटिव होगा, लेकिन इन दोनों की वैल्यू इससे ज्यादा है तो इनके आगे निगेटिव लगा है। सिंपल सी बात है कि जिसकी वैल्यू ज्यादा होगी निगेटिव लगेगा, और अगर कम होगी तो पॉजिटिव लगेगा। अभी तीन, तीन चार केसेस देखेंगे, चारों केसेस में आपको क्लियर हो जाएगा बेटा। तो अब हम इसको सोल्व करेंगे बेटा, तो x minus one minus x plus two minus x plus three greater than equal to six होगा। अब हम इसको जब फर्दर सोल्व करेंगे बेटा, तो x x ये गया काम से, माइनस एक्स हो गया, और two plus three five, five minus one four, और फोर उधर सिक्स होगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, x minus x greater than two होगा, तो यहाँ पे निगेटिव साइन चेंज करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा बेटा। अब हमें क्या करना है, ये इक्वेशन थ्री है, ये इक्वेशन थ्री और ये इक्वेशन फोर। मैंने क्या बोला, इक्वेशन जो इनइक्वालिटी इन दोनों का क्या करना होगा, इंटरसेक्शन करना होगा। मतलब कि equation third and intersection equation fourth. तो इक्वेशन थर्ड और फोर्थ को अगर हम करेंगे बेटा, तो माई वन से लेके टू और x less than minus two, मतलब एक हमारा है माइनस टू और वन है टू, एक वन से टू है और सेकंड क्या है, माइनस इन्फिनिटी है, दोनों में कोई कॉमन है ही नहीं, मतलब इसका इंटरसेक्शन क्या आ गया, फाइव। फाइव का मतलब होगा कि इन दोनों में कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। ये बात तो समझ में आ गई, मतलब इसका इंटरसेक्शन लेने पे क्या आ गया, फाइव आ गया। तो हमने अब सेकंड देख लिया, अब हम बात करते हैं थर्ड की। तो थर्ड केसेस बन क्या रहा है, तो देखो थर्ड केसेस में x की वैल्यू टू से लेके थ्री तक है, यही है ना। तो चलिए अब हम बात करते हैं केस नंबर थ्री की। तो केस नंबर अगर हम थ्री की बात करेंगे बेटा, यहाँ पे आ जाते हैं केस नंबर थ्री। तो केस थ्री में x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है बेटा, टू से लेकर के थ्री तक है। अब टू से लेके थ्री तक है तो इसमें क्या होगा, कौन सा पॉजिटिव होगा कौन सा निगेटिव होगा। तो देखो थ्री से पहले वाला टर्म कौन सा है, थ्री से पहले वाला टर्म ये दोनों है। देखो एग्जैक्ट इक्वल टू तो नहीं होगा एग्जैक्ट, तो टू से तो ये थ्री से पहले कौन सा है, ये दोनों है, तो ये दोनों के साइन में क्या होगा, पॉजिटिव लग जाएगा, और जो ये थ्री को टच नहीं करेगा तो इसलिए इसमें क्या लग जाएगा बेटा, निगेटिव लग जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं बेटा? यही मेन कंसेप्ट था कि पॉजिटिव कब लगेगा निगेटिव कब लगेगा। तो बेटा पॉजिटिव इन दोनों के सामने पॉजिटिव क्यों लगा और इसके सामने निगेटिव, क्योंकि ये थ्री को थ्री से कम थी तो कम वाला ये दोनों था तो पॉजिटिव हो गया, कम से ज्यादा वाला है तो उससे ज्यादा वाला पॉइंट से इनइक्वालिटी से ज्यादा पॉइंट है इसलिए निगेटिव लग गया। फिर इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो x x to x और माइनस एक्स, तो एक्स हो गया, x greater than equal to six हो गया, बोले तो यहाँ पर सिक्स से इंफिनिटी हो गया। अब ये टू से थ्री है तो हमने इक्वेशन इसको फिफ्थ और सिक्स्थ मान लिया, फिफ्थ और सिक्स्थ। तो अगर हम इक्वेशन फिफ्थ इंटरसेक्शन सिक्स्थ करते हैं, फिफ्थ और सिक्स्थ का इंटरसेक्शन करते हैं तो दोनों में कोई कॉमन नहीं आएगा। क्यों, चेक कर लीजिए, एक हमारा टू से थ्री है और सेकंड जो है सिक्स से इन्फिनिटी है, यही है ना। इन दोनों में कॉमन कोई इंटरसेक्शन नहीं, तो हमारा सॉल्यूशन क्या होगा, फाइव होगा, क्योंकि इस और इस और इस इक्वेशन का इंटरसेक्शन क्या आ गया बेटा, फाइव आ गया, कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, ये बात तो समझ में आ गई। अब हम बात करते हैं बेटा case number four. Case number four कहां से कहां तक होगा बेटा, अगर ध्यान से आप देखेंगे तो केस नंबर फोर कहां से कहां तक है, थ्री से बड़ी वैल्यू है, और थ्री से बड़ी वैल्यू है मतलब x greater than equal to three है, इसका मतलब थ्री से बड़ी, अब, अब तो जो भी वैल्यू है यहाँ पे तीनों, जो हमारे ये तीनों modulus की जो वैल्यू थ्री से कम है मतलब बड़ी है, इससे तो छोटी हो गई सभी, तो इन सभी के आगे क्या लगेगा, पॉजिटिव साइन लगेगा। ठीक है, तो यहां पर अब क्या होगा बेटा, ये तीनों की वैल्यू पॉजिटिव लगेगी, मतलब x minus one plus x minus two plus x minus three greater than equal to six होगा। अब हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे बेटा, तो ध्यान दीजिए, तो यहां पर क्या आएगा, x minus one plus x minus two plus x minus three greater than six, x x x, यहाँ पे क्या हो गया, थ्री एक्स हो गया। ठीक है, ये three x minus one minus two minus three, तो minus five minus six greater than six है, तो यहां से क्या हो गया, three x greater than twelve हो गया, तो x greater than equal to four हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया बेटा, फोर से लेकर के इन्फिनिटी हो गया। तो ये इक्वेशन मान लेते हैं सेवेंथ है और ये इक्वेशन मान लेते हैं एट्थ है। अब इन तीनों का, इन दोनों का क्या करेंगे बेटा, इंटरसेक्शन करेंगे, यही करेंगे ना। अब इन दोनों का जब इंटरसेक्शन कीजिएगा तो एक जा रहा है थ्री से लेके इन्फिनिटी और सेकेंड वाला जा रहा है फोर से लेके इन्फिनिटी, तो इन दोनों में कॉमन क्या हो गया बेटा, फोर से लेकर के इन्फिनिटी हो गया। ठीक है, ये हमारा, तो देखो अब हमारा जो इक्वेशन बना, अब यहाँ पे स्टार्टिंग से देखो, एक फाइनल इक्वेशन हमारा एक्स था, दूसरे वाई है जिसमें कि नो सॉल्यूशन आया। ठीक है, सेकंड वाला क्या आया, नो सॉल्यूशन है ना बेटा। अब थर्ड वाला क्या होगा, यहाँ पे जब थर्ड हम चेक करेंगे तो इसमें भी क्या होगा, जेड में भी हमारा फाइव आया और लास्ट में हम जो पी इक्वेशन है तो हम क्या करेंगे, चारों इक्वेशन को यूनियन करेंगे। तो चलिए, तो x union y union z union p, ये चारों इक्वेशन को हमने क्या किया, हमने यूनियन लिया बेटा। अब इन चारों को जब यूनियन लेंगे हम तो क्या मिलेगा, देखो फर्स्ट वाला में क्या है, माइनस इन्फिनिटी से जीरो, माइनस इन्फिनिटी से जीरो, सेकेंड वाला फाइव है, तो ये इस तरह से सबका क्या होगा, फोर से इन्फिनिटी, और यही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो देखो आपने इस क्वेश्चन में क्या किया, एक बार हम समराइज करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि स्टेप वन में केसेस डिफाइन करने हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको क्वेश्चन देखना है और केसेस डिफाइन करना है, एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स की वैल्यू फाइंड आ गई, यहाँ से जितने केसेस बन सकते हैं, इधर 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 चार केसेस बनेंगे, ठीक है। उसके बाद हमें x less than one, a one से टू, टू से थ्री, थ्री से इंफिनिटी तक का, बस इसमें ये ध्यान देना है कि जिस इनइक्वालिटी को लेंगे अगर उसकी वैल्यू इनमें से कम होगी तब तो पॉजिटिव लेंगे, और अगर ज्यादा होगी तो निगेटिव लेंगे। बात क्लियर है? चलिए, तो इस क्वेश्चन को समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, वन अपॉन थ्री के power x plus two mod के अंदर upon two minus mod x greater than nine है। अब हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है बेटा। तो देखो सबसे पहले आपको ये सोचना है कि जो ये नाइन है, इस नाइन को भी इसके फॉर्मेट में ला दें। देखो या तो इसको इसके फॉर्मेट में लाए या इसको, दोनों में से किसी एक को फॉर्मेट में लाना होगा। तो हमें इजी क्या है, हमें इसको लाना, तो वन अपॉन थ्री को हम लिख सकते हैं, ये तो इसमें कोई चेंज अभी मैंने नहीं किया है, ठीक है। ये नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पर वन अपॉन थ्री का whole power x plus two, इसमें हमने कोई चेंज नहीं करना है बेटा। तो ये थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, अगर यहाँ पे वन अपॉन थ्री के पावर माइनस टू लिख सकते हैं, बिल्कुल बात तो वही है, ठीक है। अच्छा, अब हमने दोनों का बेस को सेम कर दिया, जब दोनों का बेस ये सेम है तो हम पावर को इक्वेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मतलब ये हुआ कि x प्लस टू mod के अंदर अपॉन टू माइनस mod के x greater than equal to minus two, greater than equal to minus two, ये बात तो समझ में आ गई। तो अब यहां से हम चेक करेंगे कि किस किस वैल्यू के लिए mod x सेटिस्फाई होगा। तो बेटा mod x not equal to यहाँ पे टू होगा, मतलब जो x की वैल्यू नहीं होगी माइनस टू और टू के लिए तो बिल्कुल नहीं होगी। अब हम इसी का डिफरेंट केसेस बनाएंगे और यहां से आपको सोल्व करेंगे। तो चलिए अब हम यहां पर नंबर लाइन पे ड्रॉ कर देते हैं। तो माइनस टू और टू ये दोनों नहीं होंगे, बट इसके अलावा बाकी सभी को हमें देखना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक सर्च देखते हैं बेटा, तो यहाँ पे केसेस कितने बनेंगे, केस वन होगा और क्या बनेगा बेटा, केस टू होगा एंड केस थ्री, यही तीन बातें होंगी। तो चलिए अब हम थ्री डिफरेंट केसेस यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बेटा अब केस वन क्या होगा, केस वन का मतलब है कि mod x की जो वैल्यू है कहां से कहां तक है बेटा, X की value less than minus two है, ठीक है, x की value less than minus two है। तो जो लेस देन माइनस टू है इसका मतलब क्या हो गया, जो modulus हमें यहाँ पर दिया हुआ, ऊपर दिया हुआ है, उसकी वैल्यू में यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा बताओ, माइनस लगेगा, क्योंकि इसकी वैल्यू इससे ज्यादा है। मैंने अभी बताया था जब ज्यादा होता है तो उसको क्या लेते हैं, पॉजिटिव निगेटिव लेते हैं, और जब कम होता है तो उसकी वैल्यू क्या लेते हैं, निगेटिव लेते हैं। तो टू माइनस और minus x greater than minus two होगा। अब यहाँ पर जब सोल्व करेंगे बेटा तो ये क्या हो जाएगा, minus x plus two upon two plus x हो जाएगा। अब इसको हम कट कर देंगे तो माइनस टू, जो कि माइनस वन माइनस टू ये दोनों सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो इस क्वेश्चन में क्या है, x less than minus two है, मतलब यहाँ पर क्या हो गया बेटा, नॉट सेटिस्फाई हो गया, ठीक है, मतलब इस केस वन के लिए तो सेटिस्फाई नहीं है। अब हम बात कर रहे हैं बेटा केस नंबर टू का, ठीक है। तो केस टू कहाँ से कहाँ तक लाई कर रहा है बेटा, ये जो केस नंबर टू है, x की वैल्यू माइनस टू से टू तक है, x की वैल्यू यही होगी ना बेटा, माइनस टू से टू तक। तो जब माइनस टू से टू की जो वैल्यू होगी, इसके अंदर हम देखेंगे कि x की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगा, तो यहाँ पर x प्लस टू होगा और नीचे क्या होगा बेटा, यहाँ पर टू प्लस एक्स होगा, तो ग्रेटर देन टू होगा जो कि कैंसिल होगा, वन ग्रेटर देन टू होगा। यहाँ पर भी कोई x की डिफरेंट वैल्यू नहीं आई, मतलब ये भी हमारा क्या हो गया, अनसेटिस्फाई हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं बेटा case number three. Case number three में कहां से कहां तक था, x less than sorry x greater than equal to zero. अब जीरो ले लो यहाँ पे, x greater than equal to zero या x greater than equal to two, एक ही बात है, ठीक है, मतलब जीरो से बड़ी होगी। तो अगर ऐसा हम लेते हैं तो इसका मतलब ये हो गया कि x प्लस टू और two minus x greater than two हो जाएगा, ठीक है। और अगर ऐसा हो गया तो यहाँ पर x plus two, x plus two upon two minus x minus two greater than zero हो गया। तो यहाँ से जब एलसीएम लेके सोल्व करेंगे तो x greater than two by three से टू बाई थ्री हो गया। बट ये जीरो से इन्फिनिटी ये हमारा एग्जिस्ट ही नहीं किया, इन तीनों में कोई कॉमन तो आया ही नहीं। मतलब ये है कि अब हम लोग मान लो ये ले लिए, इसको और, और डिटेल में देखो। अब तीनों का इंटरसेक्शन देखो बेटा, जब तीन जब तीनों का इंटरसेक्शन देखेंगे तो चेक कीजिए कि तीनों का इंटरसेक्शन कहाँ होगा। तो ये कहा गया माइनस टू और यहाँ आ गया टू अपॉन थ्री और टू, तो एक माइनस ये जा रहा है और एक यहाँ से इधर जा रहा है और कोई यहाँ पे कॉमन तो है ही नहीं, तो कहीं पर कोई कॉमन नहीं है। तो x not equal to minus two and two में कोई कॉमन ही नहीं है, मतलब हम लिखेंगे नॉट कॉमन।
तो कोई कॉमन नहीं है यहाँ पर बेटा, अगर कॉमन ही नहीं है तो इनइक्वालिटी क्या होगा, नॉट सेटिस्फाई होगा। तो हम यहाँ लिखेंगे no inequality, no inequality and not satisfied. यहाँ पर सेटिस्फाई हुआ ही नहीं, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि कॉमन ही नहीं आया। तो इस क्वेश्चन का आंसर है नो इनइक्वालिटी, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, इस क्वेश्चन में है कि x minus one plus two minus x greater than three plus x है। तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे? तो बेटा इस क्वेश्चन के लिए आपको बहुत कुछ दिमाग नहीं लगाना है, बहुत इजी है, बट थोड़ा सा आपको कंसेप्चुअल तो है ही, आप इसको ऐसे भी नहीं कर सकते कि बहुत इजी है, ठीक है। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे? तो यहाँ पर बेटा देखो mod x को हम क्या लिख सकते हैं, mod x को लिख सकते हैं x minus x, x less than zero, और पॉजिटिव x लिख सकते हैं x greater than equal to zero. But यहाँ पर क्या है, x माइनस वन है, तो x माइनस वन mod को क्या लिख सकते हैं, निगेटिव कब होगा बेटा, x माइनस वन मतलब x minus one less than zero, या यूं कहें कि x लेस देन वन होगा। और यहाँ पर x माइनस वन पॉजिटिव होगा बेटा जब x minus one greater than zero, या यूं कहें कि x greater than equal to one होगा। इसका एग्जैक्ट मीनिंग तो यही है ना, ठीक है। तो हमें यहाँ पर यही दोनों टर्म यूज करने होंगे। इसी तरह अगर मैंने बोला टू माइनस एक्स है, तो टू माइनस एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस, एक बार माइनस होगा और एक बार क्या होगा, प्लस होगा। तो माइनस कब होगा बेटा, जब यहाँ पर x ग्रेटर देन टू होगा, क्योंकि two minus x greater than zero, और यहाँ पे ये उल्टा हो जाएगा। क्यों होगा, क्योंकि ये निगेटिव x को बनाएंगे पॉजिटिव तो इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी। बाकी सेम हमने ऊपर वाला ही कंसेप्ट किया था कि two minus x less than zero किया था तो minus x greater than two हो गया था, तो यहाँ पर जब x निगेटिव था यहाँ पे तो x x निगेटिव बनाने के लिए x ग्रेटर देन टू हो गया था, ठीक है। यही चीज सेम आपको हमने यहाँ पर कर दिया। इसके बाद अब हमें क्या करना है कि x की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो x की वैल्यू क्या होगी बेटा, वन और टू हो रही है, यहाँ पे वन और टू है, मतलब x की जो वैल्यू है वन एंड टू है। तो यहाँ पे केसेस कितने बनेंगे, थ्री डिफरेंट केसेस बनेंगे। कौन सा, एक ये केस बनेगा बेटा केस वन, और एक केस बनेगा ये इस इंटरवल में, और एक केस बनेगा इस इंटरवल में। इन तीनों इंटरवल में हमारे डिफरेंट डिफरेंट तीन केसेस बनेंगे, ठीक है, थ्री केसेस बनेंगे।
तो चलिए अब हम बात करते हैं बेटा केस नंबर वन की। तो x की वैल्यू कहाँ पे लाई कर रही है, वन से कम, ठीक है, x की वैल्यू वन से कम पे लाई कर रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, माइनस इंफिनिटी से वन, इसका मतलब तो यही हो गया ना कि माइनस इंफिनिटी से वन, ये हमारा हो गया इक्वेशन वन। अब x लेस देन वन है, इसका मतलब अभी मैंने बोला था, अभी समझाया था प्रीवियस क्वेश्चन में कि अगर उससे कम है तो उसकी वैल्यू, दोनों की वैल्यू क्या होगी, निगेटिव होगी। बट यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या है, कम है, और इसकी वैल्यू क्या थी, ज्यादा है, तो ज्यादा वाला कम निगेटिव होगा, कम वाला क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ऑलरेडी मैं प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस कर चुका हूं, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हम इसको सोल्व करेंगे तो minus x plus one plus two minus x greater than three plus x हो गया, सबको एक साइड लेते हैं, माइनस एक्स माइनस एक्स, तो minus two x plus three, three plus x हो गया बेटा। तो यहाँ से क्या हो गया, two x minus two x minus x, और ये थ्री थ्री कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो minus three x greater than equal greater than zero होगा। इसको जब निगेटिव साइन करेंगे तो लेस देन जीरो होगा और एक्स लेस देन जीरो होगा, मतलब माइनस इन्फिनिटी से जीरो होगा बेटा। अब यहाँ पर इक्वेशन टू होगा और इन दोनों इक्वेशन का क्या करते हैं हम, इंटरसेक्शन करते हैं, कंसेप्ट तो यही होता है ना बेटा, ठीक है। अब इक्वेशन वन इंटरसेक्शन इक्वेशन टू करेंगे, तो इक्वेशन वन और टू को जब इंटरसेक्शन करेंगे बेटा तो चेक कर लेते हैं, एक में क्या है बेटा वन माइनस इन्फिनिटी से वन और एक में जीरो है, तो जीरो यहाँ पे होगा ना, माइनस इन्फिनिटी से जीरो, तो इसका इंटरसेक्शन क्या होगा, माइन मतलब जीरो से लेके इन्फिनिटी, यही इसका इंटरसेक्शन होगा, मतलब सॉरी माइनस इन्फिनिटी से जीरो, यही इसका क्या होगा, इंटरसेक्शन होगा। तो हमने इसको एक्स इक्वेशन मान लिया, ठीक है, इसको हमने क्या मान लिया, एक्स इक्वेशन। इसी तरह थ्री डिफरेंट केसेस लेंगे, फिर एक्स वाई जेड इक्वेशन जो आएगा उसको हम लोग उसका यूनियन कर लेंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं बेटा केस नंबर टू की, ठीक है। तो केस वन तो आप लोग को बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो गया। अब केस नंबर टू में क्या होगा बेटा, x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, वन से लेके टू तक है। तो चलिए केस नंबर टू देखते हैं कि जो x की वैल्यू यहाँ पर है बेटा, x की वैल्यू जो लाई कर रही है आपको वन से लेकर के टू तक लाई कर रही है। तो यहाँ पर दोनों की वैल्यू x माइनस वन, दोनों की वैल्यू पॉजिटिव लेंगे, दोनों mod के आगे क्या लेंगे बेटा, पॉजिटिव लेंगे, और greater than equal to three plus x, इसमें तो कोई चेंज नहीं आएगा। इसको जब हम सोल्व करेंगे तो x minus one plus two minus x greater than three plus x, तो निगेटिव निगेटिव कैंसिल हो गया, one greater than three plus x है, तो जीरो Three plus x minus one बोले तो टू प्लस एक्स जीरो, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई यहाँ पे, क्या हो गई, माइनस टू हो गई, मतलब माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू हो गई। तो ये हमारा था मान लो थर्ड इक्वेशन और ये हमारा हो गया फोर्थ इक्वेशन। तो थर्ड इक्वेशन इसका और इसका इन दोनों का क्या करेंगे, इंटरसेक्शन करेंगे। तो third equation intersection fourth equation करेंगे। कंसेप्ट यही है बेटा, ठीक है। आप दो तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको भी आ जाएगा। तो जब इंटरसेक्शन करेंगे तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं बेटा, एक है वन से लेके टू, एक ये हो गया बेटा, और सेकंड क्या है, माइनस टू है, तो माइनस टू तो यहाँ पे होगा। इन दोनों के बीच में इंटरसेक्शन होगा नहीं होगा, इंटरसेक्शन नहीं होगा तो फाई लिखेंगे। फाई का मतलब होता है नो solution. तो केस नंबर टू में हमारा कोई solution नहीं होगा। अब हम बात करते हैं बेटा केस नंबर थ्री में। तो केस थ्री देखते हैं बेटा, केस थ्री। तो यहां पर क्या होगा, देखिए केस थ्री कहां से कहां तक होगा, तो x ग्रेटर देन टू होगा। तो इसमें एक की वैल्यू क्या होगी, निगेटिव होगी, और दूसरे की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो यहाँ पे greater than three plus x हो जाएगा। इसको सोल्व करेंगे तो minus two plus x greater than three plus x हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स ग्रेटर देन सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब एक्स ग्रेटर देन सिक्स आ गया, ये हमारा हो गया फिफ्थ इक्वेशन और ये हो गया सिक्स्थ इक्वेशन। तो फिफ्थ इंटरसेक्शन सिक्स्थ करते हैं, ठीक है, फिफ्थ इंटरसेक्शन। तो ये क्या हो गया बेटा, टू और सिक्स, तो टू से इन्फिनिटी और सिक्स से इन्फिनिटी, कॉमन कौन सा होगा बेटा, सिक्स से इन्फिनिटी। तो हमारा सिक्स से इन्फिनिटी क्या हो गया, कॉमन हो गया। तो यहाँ पर सिक्स से इन्फिनिटी हमारा जेड बन वाई इक्वेशन हो गया, क्योंकि सेकेंड वाला नो solution था। तो फर्स्ट वाले का फाइनल आंसर कितना था, हम यहाँ पर एक्स जो दूसरे वाले का मान लो जेड मान लो, तो x union y union z करेंगे तीनों का जो फाइनल आंसर आया था। तो फर्स्ट वाले का क्या आ गया, minus union zero, minus infinity से जीरो, यूनियन दूसरे का तो फाइव है, तीसरे का क्या है सिक्स से लेकर के इन्फिनिटी, और यही हमारा फाइनल आंसर होगा। तो देखो इस तरह के क्वेश्चन में आपको क्या करना होता है कि एक दो बार आप इस तरह को देखिए और फिर से सोल्व कीजिए अपने हाथ से, ये देख देख करके। उसके बाद आपको फॉर्मेट पता चल जाएगा कि आपको क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया। आप चलते हैं नेक्स्ट चैलेंजिंग प्रॉब्लम पे। इस क्वेश्चन में क्या है बेटा कि mod के अंदर x square plus k x plus one upon x square plus x plus one less than three, find integral value. अब हमें इसमें सोल्व करना है। तो देखो बेटा, सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए कि हम ये जानते हैं ये properties mod x less than a, Mod x less than ही होते तो x की वैल्यू क्या होती है, माइनस ए से ए होती है, यही होती है बेटा। बस यही प्रॉपर्टीज हम यहाँ पर modulus की यूज करने वाले हैं। तो हम इसको क्या लिखेंगे, x square plus k x plus one upon x square plus x plus one, कहां से कहां तक होगा बेटा, माइनस थ्री से थ्री तक होगा। ये बात तो समझ में आ गई, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि इसमें एक बार हम लेस देन थ्री लेके सोल्व कर देते हैं और एक बार देखो एक ही साथ दोनों भी सोल्व कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होगा। लेकिन आप जानते हैं कि मैं बहुत डिटेल में solution देता हूं, क्योंकि आप जितने भी लेक्चर वीडियो हमारा देखेंगे मैं आपको डिटेल में solution देता हूं, जिससे कि आपको बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ना हो, ठीक है। तो हम इसको डिटेल में solution करते हैं, पहले इसको कर लेते हैं बेटा, बाद में हम दूसरे वाले को भी सोल्व कर लेंगे। तो x square x plus one होगा। अब हम क्या करते हैं, पहले ये वाला करें या ये वाला, चलो हम ऐसा करते हैं पहले लेस देन थ्री वाला कर लेते हैं, थोड़ा पॉजिटिव से चले, नहीं जरूरी है निगेटिव से चलना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सबको हम यहां से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो x square plus k x plus one, ठीक है, के एक्स प्लस वन माइनस, अगर ये पहले इधर आ जाएगा तो minus three x square minus three minus three x plus three यहाँ पर लेस देन जीरो होगा। कैसे, क्योंकि ये वाला थ्री इधर आएगा, फिर एलसीएम ले लेंगे, इतना तो आता ही है ना बेटा आप लोग को, ठीक है। क्योंकि अगर इतना प्रॉब्लम है तो आप मेरा स्टार्टिंग का वीडियो जाके देखिए, लेक्चर वन टू, ठीक है, जिसमें आपको डिटेल में इनइक्वालिटी समझाया गया है। तो यहाँ पर जब हम इसको सोल्व करेंगे तो minus two x square minus x three minus k, three minus k plus two, three sorry k minus three, k minus three plus minus two, minus two less than zero होगा। अब एक्स स्क्वायर की निगेटिव है तो निगेटिव कॉमन लेते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे क्या होगा ये वाला प्लस, तो एक्स के माइन थ्री माइनस के यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस टू, और पोलैरिटी क्या हो जाएगा ग्रेटर, क्योंकि हमने निगेटिव को कॉमन लिया है। निगेटिव को कॉमन लेने के बाद हमारा ये आ गया। अब हमें क्या करना होगा, d लेस देन जीरो करना होगा, यही कंसेप्ट यहाँ पर है। तो जब भी k की वैल्यू फाइंड करनी है तो d लेस देन जीरो करेंगे, तो d लेस देन जीरो करेंगे बेटा तो d क्या होता है, b square minus four a c less than zero होगा। तो यहां पर अगर हम बात करें तो a की वैल्यू कितना है, टू है, ठीक है, b की वैल्यू कितना है बेटा, तो थ्री माइनस के है, ठीक है, थ्री माइनस के है, ठीक है। उसके बाद अगर हम c की बात करें यहाँ पे तो c इक्वल टू कितना है, टू है, बस यहाँ पर पुट करना है बेटा। तो जब हम यहाँ पर पुट करेंगे तो चलिए देखते हैं क्या होगा। जब पुट करेंगे बेटा तो थ्री माइनस के का whole square minus four into two into two less than zero.
तो यहाँ पर होगा थ्री माइनस के का whole square minus sixteen less than zero, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि थ्री माइनस के का थ्री माइनस के का होल स्क्वायर लेस देन इधर सिक्सटीन हो गया। अब इसको सोल्व करने के लिए फिर से हमने modulus की स्क्वायर की प्रॉपर्टीज यहाँ पे लगा देते हैं। तो देखो बेटा, अगर स्क्वायर की प्रॉपर्टीज लगाएंगे तो क्या होगा, देखो तो थ्री माइनस के की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होगी, फोर से लेके माइनस फोर से लेके फोर तक होगा। यही होता है बस स्क्वायर की प्रॉपर्टी। जब ये वाला स्क्वायर सोल्व करेंगे यहाँ पे तो यही होगा, निगेटिव से पॉजिटिव तक जाएगा। तो यहाँ पर क्या होगा, थ्री माइनस के की वैल्यू होगी, ये वाला फोर को उधर ले जाओ, ये वाला फोर को उधर ले जाओ, तो ये वाला फोर को जब ले जाएंगे बेटा, चलो एक मिनट ऐसे डिटेल में लिख देते हैं, तो के को उधर रखते हैं तो माइनस के होगा, थ्री उधर जाएगा तो minus four minus three, four minus three हो जाएगा, तो माइनस सेवन से लेकर के माइनस के से लेके वन होगा, यही होगा ना बेटा। तो जो के की वैल्यू निगेटिव पोलैरिटी चेंज करेंगे तो क्या होगा, सेवन माइनस वन, तो वन से लेके यहां तक क्या होगा, माइनस वन से लेके सेवन क्या होगा हमारा के की वैल्यू होगा। यहां से फर्स्ट में अगर जो लेस देन थ्री में जो के की वैल्यू आया, क्या आया, माइनस वन से सेवन आया। अब हम केस नंबर टू डिस्कस करेंगे। केस नंबर टू क्या कहता है कि एक बार हमने ये थ्री वाला किया था, अब हम लेस देन निगेटिव वाला, अब ये वाला कर दिया बेटा, ठीक है, अब ये वाला कर लिया, अब ये वाला करते हैं। तो अभी हम यहाँ पर डिटेल में solution आपको दे रहे हैं। देखिए यहाँ पर क्या है बेटा कि x square plus k x plus one upon x square plus x plus one less than minus three है। ये बात तो समझ में, अब क्या करेंगे, सबको इधर लाएंगे तो उस साइड लाएंगे तो यहाँ पे लेस देन जीरो हो गया, x square plus k x plus one upon x square x plus one plus three होगा। अब यहाँ पर हम एलसीएम ले लेंगे, तो एलसीएम लेंगे तो क्या होगा बेटा, x square plus k x plus one plus three x square plus three x plus three होगा और लेस देन क्या होगा, जीरो होगा। तो जब इसको फर्दर सोल्व करेंगे बेटा तो क्या होगा, four x square plus x into three plus k plus four, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर है कंसेप्ट। अब हमने क्या देखा कि जब भी यहाँ पे ऐसे टर्म मिलेंगे तो हम क्या करेंगे, d लेस देन जीरो होगा, d क्या होगा, लेस देन जीरो होगा। अब जब d लेस देन जीरो होगा तो यहाँ पे d का मतलब क्या होता है, b square minus four a c less than zero होगा, ठीक है बेटा। अब ऐसा आ गया तो यहाँ पे a इक्वल टू कितना है बेटा, थ्री प्लस के है, और b की वैल्यू कितना है बेटा, फोर है। है ना मजेदार क्वेश्चन बेटा, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है यहाँ पे।
ए की सॉरी ए इक्वल ये वाला बी है बेटा, ये वाला ए है और सी की वैल्यू भी क्या है, फोर है, ठीक है। बहुत अच्छे से डिटेल में बता रहा हूँ बेटा, और प्लीज अगर आपको अच्छा लगे तो आप फ्रेंड को जरूर रिक्वेस्ट इसको आप इसको शेयर करना बेटा वीडियो को, ठीक है। और हर चैप्टर का चैलेंजिंग प्रॉब्लम है, आप बिल्कुल चिंता ना करें। तो अब इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम यहाँ पर इसको अब ये वाली प्रॉपर्टी लगा देंगे, तो थ्री प्लस के का होल स्क्वायर, ठीक है, थ्री प्लस के का whole square minus four into four into four, यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, अब ग्रेटर देन जीरो कर दो, ठीक है। अब इसको सोल्व कर दो बेटा, इसको सोल्व करेंगे तो हमारी के की वैल्यू अब तो हम लिख सकते हैं ना, थ्री प्लस के का whole square greater than sixty four, इस तरह से सोल्व करेंगे तो के की वैल्यू आ जाएगी बेटा, मतलब थ्री प्लस के जो होगा माइनस एट से एट तक जाएगा, फिर के की वैल्यू कहाँ तक हो जाएगी बेटा, माइनस इलेवन से लेके फाइव तक हो जाएगी, ठीक है। माइनस इलेवन से इसको थ्री को दोनों साइड ले जाएंगे, यहाँ तक तो आता होगा ना, तो माइनस इलेवन से फाइव हमारा क्या हो गया, ये सेकेंड इक्वेशन हो गया। तो हमने फर्स्ट इक्वेशन को सोल्व किया था तो माइनस वन से सेवन आया था और सेकेंड इक्वेशन माइनस इलेवन से फिफ्टीन आया। इन दोनों इक्वेशन को इंटरसेक्शन करेंगे, तो इंटरसेक्शन इक्वेशन वन एंड टू, तो जब इंटरसेक्शन करेंगे तो minus eleven one five seven यही वैल्यू है ना, तो माइनस सॉरी माइनस वन, तो माइनस वन से सेवन है और सेकेंड वाला क्या है, माइनस इलेवन से फाइव है, तो इनमें से कॉमन कौन सा है, सिर्फ कॉमन ये वाला है माइनस वन से फाइव। तो इसमें जब कॉमन देखेंगे बेटा तो माइनस वन से फाइव है और यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। बट इसमें ये बोला गया कि इसकी इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी, तो इंटीग्रल वैल्यू होगा बेटा जीरो। यहाँ पे जब इसको सोल्व करेंगे तो इंटीग्रल सॉल्यूशन क्या होगा, माइनस वन से फाइव के बीच में इंटीजर कौन कौन से हैं, जीरो वन टू थ्री फोर, यही हमारे इंटीजर्स हैं। तो हमारा final answer zero one two three four होगा।
इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, हमें सोल्व करना है x square minus two x minus eight mod के अंदर plus x square minus x minus two modulus is equal to three in mod x plus two है। अब हमें इसको जब भी फाइंड करना हो तो सबसे पहले स्टेप वन में क्या करेंगे बेटा, x की वैल्यू फाइंड करेंगे और डिफरेंट डिफरेंट केसेस लेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, तो इसको मिडल टर्म स्प्लिटिंग कर लेते हैं बेटा। तो x माइनस फोर और x प्लस टू, फर्स्ट वाले का मिडल टर्म स्प्लिटिंग हो गया, सेकेंड वाले का क्या होगा बेटा, x minus two into x minus one, ये हमारा सेकेंड टर्म का हो गया, और ये क्या हो जाएगा बेटा, थ्री एक्स प्लस टू होगा, यही होगा ना बेटा, ठीक है। अब यहाँ से हम x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू फाइंड कर लेंगे। अब तो फाइंड कर सकते हैं ना, x mi x minus four equal to zero, तो x is equal to four, इस तरह से हम x की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू हम यहाँ से फाइंड कर लेंगे, ठीक है।
अब उसके बाद हम केसेस बनाते हैं, तो केस वन, अब तो आपको नंबर लाइन पे ड्रॉ कीजिए और केसेस बना लीजिए बेटा, सिंपल है। तो चलिए, तो केस वन में क्या होगा कि अगर हम बात करते हैं x less than minus two पे, कि अगर लेस देन माइनस टू होगा तो यहाँ पर क्या होगा, दोनों ये टर्म दोनों पॉजिटिव होंगे और ये वाला टर्म क्या होगा, निगेटिव होगा। तो ये हो जाएगा x square minus two x minus eight, ये पॉजिटिव होंगे, plus x square minus x minus two is equal to minus three x plus two, यही होगा बेटा। ऑलरेडी मैंने प्रीवियस पाँच चार पांच क्वेश्चन इस तरह के बता चुके हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको सोल्व करना है। तो इसको सोल्व करेंगे बेटा तो क्या होगा, x square x square two x square, तो यहाँ पे लिख लेते हैं, इसको फर्दर आप सोल्व करेंगे तो क्या होगा, x square x minus two equal to zero होगा। तो यहाँ से जब मिडल टर्म स्प्लिटिंग करके सोल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू माइनस टू और माइनस वन आएगा। ये हमारी एक्स की डिफरेंट वैल्यू हो गई। लेकिन अब हमें क्या करना है, x less than minus two करना है। तो बेटा ये जो इक्वेशन वन है, ये हमने इसको इक्वेशन वन माना और इसको इक्वेशन टू माना, तो इक्वेशन वन को इक्वेशन टू के साथ इंटरसेक्शन करेंगे, इक्वेशन वन को टू के साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो माइनस टू से पहले और एक्स इक्वल टू टू है, तो हमारी एक्स इक्वल टू क्या हो गया बेटा, माइनस टू पे, माइनस टू से पर हमारा होगा, ठीक है। तो x equal to minus two आ गया। ये बात तो समझ में आ गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं बेटा केस नंबर टू की। तो केस टू में क्या होगा, ये केस टू कहाँ पे लेना पड़ेगा बेटा, तो माइनस टू से लेके वन के बीच में, नंबर लाइन पे अभी हमने ड्रॉ कर लीजिए और सिंपल सा हो जाएगा बेटा। तो माइनस टू से वन के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम इसे सोल्व करेंगे तो हमने इसको इक्वेशन मान लिया थ्री, इक्वेशन वन टू तो ऊपर ही हो गया, इसको इक्वेशन थ्री। जब इसको लेंगे बेटा तो दोनों modulus के बाहर क्या लग जाएंगे बेटा, निगेटिव टर्म लग जाएंगे। तो x square minus two x minus eight minus x square minus x minus two is equal to, यहाँ पर क्या होगा, ये, ये पॉजिटिव हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस टू होगा। फिर सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए और यहाँ पर इसको सोल्व कर दीजिए। जब सबको मल्टीप्लाई करके सोल्व करेंगे, हम इसको सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, x square x minus two equal to zero. फिर वही concept, x is equal to minus two and minus one हमारा, हमारे पास आ गया। अब ये इक्वेशन हमारा फोर्थ इक्वेशन होगा। तो थर्ड इक्वेशन और फोर्थ इक्वेशन को इंटरसेक्शन करेंगे, मतलब third equation intersection fourth equation, दोनों को अगर इंटरसेक्शन करेंगे तो हमारा माइनस टू से वन हमारा क्या होगा, आंसर होगा। तो इस तरह से हमने क्या, अभी आंसर फाइनल आंसर नहीं है, केस टू का ये आंसर है, ठीक है। तो हमने इसको एक्स मान लिया और इसको वाई मान लिया। इसी तरह फोर डिफरेंट केसेस होंगे क्योंकि एक्स की वैल्यू चार आएगी ना बेटा, तो फोर डिफरेंट केसेस। अभी हमने case one case two discuss किया। अब हम बात करते हैं बेटा केस नंबर थ्री पे। तो देखिए केस नंबर थ्री, तो केस थ्री में क्या होगा कि जो x की वैल्यू है कहाँ से कहाँ तक लाई कर रही है, वन से फोर तक लाई करेगी। तो इसमें क्या होगा, फर्स्ट वाला निगेटिव होगा और सेकंड वाला पॉजिटिव होगा। तो x square minus two x minus eight plus x square minus x minus two is equal to three x minus three x, यहाँ पर प्लस जो भी दिया हुआ है थ्री एक्स प्लस मतलब three into x plus two हो जाएगा, ठीक है। अब इसको फर्दर सोल्व कर दीजिए। इसको जब फर्दर सोल्व करेंगे तो ये हमारे x square x square cancel हो जाएगा और एक्स भी एक्स कैंसिल होगा। लिखिए देख लेते हैं, minus x square plus two x plus eight plus x square minus x minus two equal to three x plus six होगा। तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया। ये देखिए टू एक्स और माइनस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स माइनस एक्स, यहाँ पर माइनस एक्स है ना। तो इस तरह से जब हम सोल्व करेंगे बेटा तो एक मिनट, यहाँ पर इसको हमने प्लस लेंगे तो हम two x minus minus plus plus, तो टू एक्स एक्स ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। ये three x three x cancel out होगा तो यहाँ पर क्या होगा, सिक्स इक्वल टू सिक्स बच जाएगा, ठीक है। तो सिक्स इक्वल टू सिक्स बच गया, इसमें तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा, एक्स तो है ही नहीं। जब एक्स नहीं है तो इसका क्या होगा, हम इसको एग्जिस्ट नहीं मानेंगे, ठीक है। मतलब इसको हमने केसेस में कुछ रखना ही नहीं है। अब हम केस नंबर फोर देखेंगे बेटा और चारों का यूनियन कर देंगे, वही हमारा आंसर होगा। तो case number four, x greater than equal to four पे, तो x greater than equal to four पे अगर डायरेक्ट करेंगे बेटा तो क्या हो जाएगा, इसको फिर वही फर्दर सबको पॉजिटिव सोल्व कर लेंगे तो हमारा क्या आएगा, two x square minus x greater than equal to three x plus six हो जाएगा। इसी तरह इसको हम सोल्व कर लेंगे तो x square minus two x minus eight equal to zero, तो x minus four and x plus two equal to zero. अब इसको सोल्व कर लीजिए तो एक्स की क्या आएगा, फोर कॉमा माइनस टू आएगा, यही आएगा बेटा। अब इसका एक्स इन दोनों का इंटरसेक्शन कर लीजिए, अगर इंटरसेक्शन कर लेंगे आप तो एक्स इक्वल टू क्या आएगा, फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका फाइनल आंसर हो गया। तो अब हम सभी का फाइनल आंसर अगर हम लिखेंगे तो जितने भी आंसर आए हैं उसका क्या करेंगे बेटा, हम यूनियन करेंगे। तो वन से लेके फोर और यहाँ पर यूनियन एक्सेप्ट माइनस टू, यही हमारा फाइनल आंसर होगा। है ना, बहुत अच्छा क्वेश्चन बेटा। अगर आपको इसमें थोड़ा सा भी बेसिक में प्रॉब्लम है तो आप मेरा बेसिक लेक्चर पहले देख लीजिए। चैलेंजिंग प्रॉब्लम तभी समझ में आएगा जब आपका बेसिक क्लियर है। तो बेसिक अगर क्लियर नहीं है तो लेक्चर प्लेलिस्ट में जाइए, मैंने लेक्चर बना चुका हूँ, आपको वो लेक्चर बना चुका हूँ, तो आप वहाँ पे देख लीजिए modulus का, फिर फंडा आपका हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
इस क्वेश्चन में क्या है बेटा कि x square plus six x plus seven upon mod के अंदर x plus two into x plus three less than zero है। तो सबसे पहले देखो एक बात तो क्लियर है कि हम सबसे पहले स्टेप वन में x की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो x की वैल्यू अगर mod x की बात करें बेटा तो x plus two not equal to zero होगा, यहां पर हम लिख सकते हैं तो नॉट इक्वल टू जीरो मतलब x not equal to minus two होगा, क्योंकि mod x है तो कभी निगेटिव तो होगा ही नहीं, तो mod x not equal to two होगा और x not equal to minus three होगा। यहां से एक चीज तो हमें ये पता चला कि x की वैल्यू माइनस टू भी नहीं होगा एंड माइनस थ्री भी नहीं होगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे कि अब इसका मिडल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे। तो x स्क्वायर यहां पर क्या होगा बेटा, plus seven x minus x, ये माइनस सेवन है, ठीक है, माइनस सेवन, ठीक है, upon x plus two x plus three less than zero होगा, यही होगा। अब हम कॉमन लेंगे, मिडल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे तो यही होगा ना बेटा, x minus seven x plus two and x plus three less than zero होगा, ठीक है। अब इसको हम फर्दर सोल्व करेंगे तो x माइनस वन और x minus seven upon x plus two into x plus three less than zero होगा। लेकिन ये तो इक्वल हो ही नहीं सकता क्योंकि mod x ये तो होगा ही नहीं, मतलब सिर्फ x की वैल्यू क्या आएगी, वन एंड सेवन आएगी, यही आएगी ना बेटा। X की वैल्यू, सॉरी ये ये तो प्लस होगा ना, ये हम मेरे यहाँ पे ये प्लस होगा और यहाँ पर भी प्लस होगा, ठीक है। तो x की वैल्यू माइनस सेवन और वन होगा, तो x की वैल्यू माइनस सेवन मतलब माइनस सेवन से लेकर के वन तक होगी x की वैल्यू। बट इसमें आपसे क्वेश्चन क्या फाइंड करने को बोला है कि x की इंटीग्रल वैल्यू बतानी है, तो माइनस सेवन से वन तक के बीच में कितने इंटीग्रल वैल्यू है, तो minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, zero and one. One तो होगा ही नहीं, जीरो होगा, ठीक है। अब यहां पर लेकिन इसमें क्या होगा, minus two and minus three को कंसीडर नहीं करना है, क्यों? क्योंकि तो स्टार्टिंग में बोला कि x की वैल्यू नहीं है, मतलब ये और ये नहीं होंगे, इसका मतलब minus six, minus five, minus four, minus one, zero. Total integral solution कितने होंगे बेटा, एक दो तीन चार पांच, तो यहाँ पर कितने होंगे बेटा, फाइव होंगे। तो हमारा number of integral solution final जो आंसर होगा वो कितने होंगे बेटा, फाइव होंगे, और यही हमारा आंसर होगा। अब इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, x square minus three x minus four mod के अंदर है is equal to nine minus x square minus one है। तो हम इसको सबसे पहले मिडल टर्म स्प्लिटिंग कर लेते हैं। तो यहां पर अगर मिडल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे बेटा X square minus four x plus x minus four ये लिखेंगे is equal to nine minus, अगर इसका मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे बेटा तो यहाँ पे क्या होगा, अगर हम इसकी वैल्यू डायरेक्ट लिखें तो x minus one यहाँ पर और x plus one होगा, यही होगा ना बेटा, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, इसका जब मिडिल टर्म स्प्लिटिंग लेंगे तो x कॉमन लेंगे, x minus four plus one into x minus four हो जाएगा is equal to nine minus x minus one और x प्लस वन mod के अंदर होगा, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर इसको जब फाइनल मिडिल टर्म स्प्लिटिंग लिखेंगे तो यही होगा बेटा is equal to nine minus x minus one into x plus one mod के अंदर। अब यहाँ पर देखो जो modulus है उसको बाहर इस साइड ले लेकर आते हैं, एल एच एस साइड, ठीक है। तो x plus one x minus four ये mod, ये क्या होगा, प्लस हो जाएगा, क्या होगा बेटा, plus x minus one x plus one, ठीक है, ये है इज इक्वल टू नाइन है बेटा। अब हमें क्या करना है कि अब हमें यहाँ पर ये देखना है कि क्या कॉमन है क्या नहीं है। तो यहाँ पर बेटा x प्लस वन को हमने कॉमन ले लिया, mod के अंदर x प्लस वन को कॉमन ले लिया, तो ये mod के अंदर क्या होगा, x minus four plus x minus one is equal to, इन दोनों में से x प्लस वन को कॉमन ले लिया mod के अंदर, तो यहाँ पर क्या हो गया बेटा, x प्लस वन यहाँ पे x और x टू एक्स और minus five is equal to nine हो गया। अब हमारा यहाँ पर x की वैल्यू अब हम यहाँ पर इजीली सोल्व कर पाएंगे, ये बात तो समझ में आ गई, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखो बेटा कि जब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, x plus one mod is equal to, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, तो एक को थ्री से मल्टी इक्वेट करेंगे, दूसरे को भी थ्री से इक्वेट कर देंगे, तो यहाँ पे x plus one is equal to three और two x minus five is equal to three, क्योंकि थ्री इंटू थ्री नाइन होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, x plus one is equal to plus minus three, तो x प्लस वन, तो यहां से जब हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे बेटा तो x plus one is equal to three और x plus one is equal to minus three, यही काम यहाँ पे करेंगे तो two x minus five is equal to mod equal to, तो two x minus five is equal to plus minus three होगा, तो two x minus five is equal to three होगा और two x minus five is equal to minus three होगा। तो x की वैल्यू यहाँ पे टू आ जाएगी और x की वैल्यू यहाँ पर माइनस फोर हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर x की वैल्यू क्या होगा बेटा, अगर हम इसको फर्दर सोल्व करेंगे तो यहाँ पर x की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पर x की वैल्यू यहाँ पे एट, तो यहाँ पर two x is equal to eight, तो x की वैल्यू क्या होगी फोर हो जाएगी और x की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी वन हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर जो x का फाइनल आंसर आया बेटा क्या आया, वन टू फोर एंड माइनस फोर, तो हम यहाँ पे minus four one comma two comma four आया। तो अब हमें यही हमारी x की वैल्यू आ गई। इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, mod x square minus mod x plus four equal to two x square minus three mod x plus one है, ठीक है। अब हम इसको देखो एक्स स्क्वायर है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, देखो सबसे पहले इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो mod x square minus mod x plus four, अब टू एक्स स्क्वायर है तो इसको mod एक्स स्क्वायर लिख दें, चलेगा, बिल्कुल चलेगा, minus three mod x plus one है, ठीक है। हम क्या करेंगे, सबको वन साइड लेके आएंगे, सबको एक साइड लेके चलते हैं। तो two mod x square minus three mod x plus one, इसको इधर ले आते हैं, तो minus mod x square plus mod x minus four equal to zero होगा, ठीक है। अब two mod x square minus mod x square कितना होगा, mod एक्स स्क्वायर होगा, माइनस थ्री mod एक्स ये हो गया minus two mod x, one और minus three equal to zero हो गया। यहां तक तो क्लियर है। अब यहाँ पर मिडिल टर्म स्प्लिटिंग कर देंगे यार, कुछ भी नहीं, तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे तो mod x square minus three mod x, जैसे हम नॉर्मल मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करते हैं उसी तरह करेंगे बेटा, और यहाँ पे इक्वल टू जीरो, यहाँ पे mod एक्स कॉमन ले लेंगे तो क्या होगा, mod x minus three plus one mod x minus three equal to zero हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, mod x plus one into mod x minus three equal to zero हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई? हाँ जी सर बिल्कुल आ गई। अगर यहां तक आ गया तो देखो mod x plus one equal to zero और mod x minus three equal to zero, यहां तक तो बेटा क्लियर है। अब देखो mod x not equal to minus one, क्योंकि mod एक्स कभी भी माइनस वन के बराबर हो ही नहीं सकता, modulus कभी निगेटिव होता ही नहीं, तो माइनस वन के बराबर होगा नहीं, मतलब ये वाला तो नहीं सेटिस्फाई है, ये नॉट पॉसिबल, ये तो पॉसिबल नहीं है। अब mod x minus three equal to zero है बेटा, तो यहां पर क्या करेंगे, सिंपल सा कंसेप्ट है कि तो mod x is equal to क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, मतलब mod x is equal to three है तो यहां पर x की वैल्यू क्या होगी, प्लस माइनस थ्री हो जाएगा, जो कि यही हमारा फाइनल आंसर होगा। इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, three to the power minus mod x minus two to the power mod x is equal to zero है, find number of real solution. तो इसमें कैसे सोल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, चलिए ध्यान से देखते हैं बेटा। तो देखो सबसे पहले यहां पर हम केस नंबर वन लेंगे कि जब हमारा x की वैल्यू या तो ग्रेटर देन जीरो होगी या तो लेस देन जीरो होगी, यही होगा ना। तो हम इसको लिख सकते हैं three to the power minus mod x is equal to two to the power mod x, यहां तक तो लिख सकते हैं इक्वल टू। चलिए तो अगर x ग्रेटर देन जीरो लेंगे तो three to the power minus x यहाँ पे equal to two to the power x होगा बेटा, बिल्कुल होगा, यहीं तक होगा, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, one upon three to the power x is equal to two to the power x. अब इसका ग्राफ बना लेते हैं बेटा, तो two to the power x ये नंबर लाइन ले लिया। अब देखो अगर मैंने बोला two to the power x का ग्राफ कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ठीक है। ये ग्राफ किसका है, two to the power x का है, और one upon three to the power ये ऐसे आएगा, ये ऐसे ही आएगा ना, ये ऐसे ही नीचे आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये किसका ग्राफ है, ये है one upon three to the power x का, तो ये मीट कहाँ करेगा, ये जीरो कॉमा वन पे करेगा, ठीक है। ये बात तो आपको इतना तो आता ही है ग्राफ, ठीक है। ये अब हमें क्या करना है, ये तो हमारा हो गया। अब हम सेकेंड केस देखते हैं बेटा। फर्स्ट केस में कहाँ पे मीट किया, जीरो कॉमा वन पे मीट किया, मतलब एक रियल वैल्यू तो है। अगर हमने case number two, case two x less than zero लिया, x लेस देन जीरो का मतलब हो गया बेटा कि three to the power x, क्योंकि यहाँ पे निगेटिव लेंगे तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा और ये वाला निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो three to the power x is equal to one upon two to the power x हो जाएगा। अब यहाँ पर फिर से हम अगेन ग्राफ बनाएंगे, तो जो ये वाला ग्राफ होगा ये किसका ग्राफ होगा बेटा, वो one upon two to the power x होगा, और जो इंक्रीजिंग होगा इस तरह से तो ये होगा three to the power x का ग्राफ हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो मीट करेगा यहाँ पे तो मीट नहीं करेगा, क्यों सर, ये जो मीट करेगा यहाँ पे हमने थोड़ा गलत बना दिया, देखिए इसको देखिए, अगर हमने बन, ये बोला कि अगर ये वाला ग्राफ किसका होगा, ये ग्राफ होगा, ये, ये किसका होगा, two to the one upon two to the power x का होगा, और ये किसका ग्राफ होगा बेटा, यहाँ पे ये होगा three to the power x का, तो ये भी कहाँ पे मीट करेगा, जीरो कॉमा वन पे मीट करेगा। इसका मतलब हो गया कि ये वैल्यू एग्जिस्ट नहीं किया, ठीक है। तो हमारा नंबर ये वाला नहीं पॉसिबल है, सिर्फ ये वाला पॉसिबल है। तो यहाँ पर नंबर ऑफ solution कितना होगा बेटा, नंबर ऑफ solution कितना होगा हमारा, वन होगा। यही हमारा फाइनल आंसर होगा।
इससे आसान solution और कहीं नहीं।